Hello students, welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. Student, आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ विस्तास बुक का chapter 5 should wizard hit mommy, कि क्या जादूगर को मॉमी को हिट करना चाहिए, जो कि लिखा है जॉन अपडाइक ने। तो जो ऑथर हैं ये, उन्होंने रीडर के ऊपर ही ये जो है क्वेश्चन छोड़ा है कि क्या जादूगर को मम्मी को हिट करना चाहिए और ऐसा क्यों स्टूडेंट, क्योंकि हम जो अपने बच्चों को बेड टाइम स्टोरी सुनाते हैं तो हम ऐसे ही अपने मन से कुछ भी बना बना कर उनको सुनाते रहते हैं और हम ये नहीं जानते कि जो बच्चे हैं उन स्टोरीज़ के करेक्टर्स के साथ अपने आप को बहुत ज़्यादा क्या कर लेते हैं, रिलेट कर लेते हैं। तो क्या हमें ऐसा करना चाहिए कि हम जो चाहें वो बच्चों को सुना दें? तो इसी पर बेस्ड है हमारा ये चैप्टर। तो शुरू करते हैं स्टूडेंट। तो इसमें जो दो मेन सेंट्रल करेक्टर हैं, एक तो है जैक जो कि एक प्यारे से पापा हैं और एक है बेटी जो, जो कि इस वक्त चार साल की है। तो देखते हैं। In the evenings and for Saturday naps like today's, Jack told his daughter Jo a story out of his head. कि रोज़ शाम को तो जैक अपनी बेटी को स्टोरी सुनाते ही हैं, लेकिन आज क्या है, सैटरडे नैप्स है जब वो स्टोरी सुना रहे हैं। सैटरडे नैप्स मतलब कि वो शनिवार को दिन के समय भी थोड़ी सी नींद लेती है। नैप का मतलब एक short sleep specially during the day, कि दिन के समय सोना। तो वो सुना रहे हैं। This custom began when she was two, was itself not nearly two years old and his head felt empty. अब ये जो कस्टम है, जो रिवाज है, ये पिछले दो साल से है कि बेटी जो जो है वो कितने साल की है, वो चार साल की हो चुकी है। तो वो पिछले दो साल से उसको स्टोरी सुनाई जा रही हैं और अब उनका जो हेड फेल्ट एम्प्टी का मतलब हुआ स्टूडेंट कि अब उनको कुछ भी पता नहीं चलता, याद नहीं है कि अब वो अपनी बेटी को क्या स्टोरी सुनाए। अब इसके लिए वो एक बड़े ही मज़ेदार रास्ता निकाल लेते हैं। वो क्या करते हैं कि जो बेसिक थीम होती है स्टोरी की वो तो सेम रहती है, बस वो करेक्टर को चेंज करते चले जाते हैं और उस करेक्टर का नाम भी हमेशा क्या होता है, रोज़र होता है। तो वो कोई एक एनिमल ढूंढ लेते हैं अपनी नई स्टोरी के लिए, उसका नाम रोज़र होगा। अब वो या तो रोज़र फिश होगी, रोज़र स्क्वेरल होगा या रोज़र चिपमंक होगा। तो यानी कि उसका नाम जो होगा एनिमल का वो हमेशा रोज़र होगा और उस रोज़र की हमेशा कोई ना कोई एक प्रॉब्लम होगी और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वो कहाँ जाएगा, एक बहुत बूढ़े ऑल के पास जाएगा जो कि बहुत बुद्धिमान ऑल होगा। तो अब वो जो ऑल हमेशा क्या करेगा, उसे एक जादूगर के पास भेज देगा कि वहाँ जाओ अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। जादूगर कुछ मैजिक स्पेल बोलेगा, मैजिक स्पेल का मतलब कोई मंत्र बोलेगा वो, और उसकी प्रॉब्लम का वो हल निकाल देगा। हल निकालने के बाद वो क्या करेगा कि उस रोज़र एनिमल से कुछ पैसे मांगेगा। पेनिस का मतलब होता है कुछ अमाउंट ऑफ मनी वो उससे मांगेगा और वो हमेशा उससे इतने पैसे ज़्यादा मांगेगा कि जितने उसके पास नहीं होंगे। तो जादूगर क्या करेगा, इसका रास्ता भी उस रोज़र को बता देगा कि तुम वहाँ जाओ, वहाँ तुम्हें पैसे मिल जाएंगे और वहाँ से लाके तुम इसे मुझे दे दो। अब जो रोज़र एनिमल होगा वो जाएगा, पैसे लाएगा और जादूगर को दे देगा। इसके बाद वो खुशी खुशी अपने घर की तरफ जाएगा, अपने दूसरे एनिमल क्रिएचर्स के साथ वो खूब खेलेगा, फिर मम्मी के पास जाएगा और फिर इतने में उसको क्या होगा कि ट्रेन की विसल सुनाई देगी और ट्रेन की विसल इस बात का सिंबल होगी कि उसके जो पापा हैं वो छुक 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 गाड़ी में बैठ के उसके पास आ रहे हैं। इसके बाद वो सब मिलकर क्या करेंगे, रात का सफ़र करेंगे। सफ़र मतलब कि डिनर, रात का खाना वो खाएंगे, हल्का फुल्का खाना, इसको सफ़र बोलते हैं। तो वो रात का सफ़र एक साथ करेंगे और इसके बाद स्टोरी जो है एंड हो जाएगी। यानी कि अब जैक अपनी बेटी को ये एक बने बनाए ट्रेन पे स्टोरी सुनाते हैं। बस रोज़ एक एनिमल चेंज हो जाता है और एनिमल का नाम हमेशा रोज़र होता है। उसके पास हमेशा कोई एक नई प्रॉब्लम होती है, वो आउल के पास जाता है और ये चक्कर ऐसे ही चलता रहता है। अब जैक को जो अपना ये रूटीन है स्टोरी सुनाने वाला, ये बहुत ही स्टूडेंट्स क्या लगता है, फैटिगिंग लगता है। फैटिगिंग का मतलब बहुत ज़्यादा उसको थका देने वाला ये रूटीन लगता है। स्पेशली सैटरडे का नैप टाइम जो होता है, जो दिन के टाइम उसको उसको जो को सुलाना पड़ता है तो वो सोती नहीं है, बहुत उल्टे सीधे सवाल पूछती है, तो वो बहुत ज़्यादा थक जाता है। और उसे ये लगने लग गया था अब कि ये जो सिस्टम है स्टोरी सुनाने का, ये बहुत ही ज़्यादा राइट सीम फर्टाइल का मतलब है कि एक घिसा पिटा सा सिस्टम है जिसका कोई कोई एंड ही नहीं है और वो बहुत ज़्यादा उसको थका देने वाला लगने लग जाता है ये काम कि रोज़ जो को क्या है एक नई स्टोरी वो सुनाए। अब आज क्या है, आज सैटरडे नैप्स है और जैक को जो को स्टोरी सुनानी है दिन के समय। अब वो जो छोटी सी लड़की है वो अपने छोटे से बेड पे बैठी हुई है, लेटी हुई है। अब लेकिन जो उसका बेड है वो उस टाइम ख़रीदा गया था जब वो बहुत छोटी थी, यानी इसलिए ख़रीदा गया था कि अगर वो बीमार पड़ जाए तो उस बेड पे जाके सो जाए। लेकिन अब वो इतनी बड़ी हो चुकी है कि उसके जो पैर हैं उस बेड से नीचे आते हैं। अब वो दो साल जितनी बच्ची नहीं रही है और उसके जो कर्टन लगे हैं रूम के अंदर, कर्टन में से जो सनलाइट है वो छन के अंदर आ रही है और उसके फेस पे पड़ रही है। उसका फेस बहुत ज़्यादा क्या है, चमक रहा है। अब उसको देखकर, उसकी एक्टिविटी को देखकर जैक को ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये किसी भी तरीके से कोई स्टोरी सुनेगी और सो जाएगी। तो उसे ये लगता है कि ये तो आज कोई जादू नहीं होने वाला है, कोई भी जादू इसको आज सुला नहीं सकता क्योंकि ये इतनी एक्टिव लग रही है और नींद तो जैसे इसकी आंखों से बहुत दूर है। उसका जो भाई है बॉबी, वो दो साल का है जो कि ऑलरेडी सो चुका है अपनी दूध की बोतल के साथ। उसने दूध पिया है बोतल में और इसके बाद वो सो गया है। Jack asked who shall the story be out today. अब जैक जो है अपनी बेटी से पूछते हैं कि आज तुम्हें किसके बारे में स्टोरी सुननी है। Roger Jo squeezed her eyes shut and smiled to be thinking she was thinking. अब बड़े ज़ोर से जो बड़ा एक्साइट होकर बोलती है कि रोज़र भी आज मैं एक से नई रोज़र की कहानी सुनने जा रही हूँ। और ये कह के वो अपनी आंखों को बड़े ज़ोर से एकदम से क्या कर लेती है, स्क्वीज़ कर लेती है, आंखें बंद कर लेती है और प्यारी सी मुस्कान से वो हंसती है। और जब वो अपनी आंखें खोलती हैं तो उसकी आंखें कैसी होती हैं, अपनी माँ की आंखों की तरह बिल्कुल नीली आंखें होती हैं।
Skunk, she said firmly, a new animal. They must talk about skunks at nursery school. अब स्कंक जो है एक छोटी सी कैट साइज़ के एनिमल होते हैं स्टूडेंट, तो वो बड़ा ही उत्साह के साथ बोलते हैं कि आज मैं स्कंक की कहानी सुनूँगी। अभी छोटा सा एनिमल जो है उसने अपने नर्सरी स्कूल में इसके बारे में पढ़ा होता है। Having a fresh hero momentarily stirred Jack to creative enthusiasm. अब जो जैक है वो भी अपने नए हीरो को लेकर बड़ा ही उत्साहित सा हो जाता है कि आज वो एक नई कहानी जो को सुनाएगा। All right he said, Jack उसे कहता है कि ठीक है। अब वो शुरू करता है। Once upon a time in the deep dark woods there was a tiny little creature by the name of Roger Skunk and he smelt very bad. अब उसको क्या सुनाना शुरू करता है कि एक समय की बात है कि एक वुड्स का जंगल हुआ करता था लकड़ियों का, और वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अंधेरा सा रहता था। वहाँ पे एक छोटा सा लिटिल क्रिएचर रहता था और जिसका नाम होता था रोजर स्कंक, और वो बहुत ही बैड स्मेल को क्रिएट करता था, यानी कि उसके पास से बहुत ही ज़्यादा बैड स्मेल आया करती थी। वुडलैंड का मतलब होता है स्टूडेंट कि एक ऐसा एरिया जो कि ट्रीज़ के साथ कवर होता है। यस, जो सेड। अब जो बड़ा एक्साइटेड होके कहती है हाँ, he smell so bad that none of the other little woodland creatures would play with him. Jo looked at him solemnly, she hadn't foreseen this. अब जैक जो है जो को बताता है कि वो इतनी बुरी स्मेल करता है कि उसके साथ जो वुडलैंड होता है उसका कोई भी जो क्रिएचर है, कोई भी जो एनिमल है उसके साथ खेलना पसंद नहीं करता because of his bad smell. अब जो जो है वो उसकी तरफ बड़ा ही क्या देखती है, सोलमली देखती है, यानी कि बहुत ही डीप सिंसियरिटी के साथ उसको देखती है। मतलब कि एक ऐसी स्टोरी होती है जिसके बारे में जो ने शायद पहले एक्सपीरियंस नहीं किया था, तो इसीलिए वो बहुत ही ज़्यादा सिंसियरिटी के साथ अपने पापा को देखना शुरू कर देती है। Whenever he would go out to play, Jack continued with zest, remembering certain humiliations of his own childhood. Zest का मतलब होता है कि बहुत एनर्जी के साथ, तो बहुत ही एनर्जेटिक होकर जैक ने अपनी स्टोरी को कंटिन्यू किया कि जब भी वो बाहर खेलने के लिए जाता था और इसके साथ साथ वो क्या याद कर रहे हैं, वो याद कर रहे हैं अपने बचपन की कुछ यादों को, और कैसी यादों को जो कि उनको बड़ा ही अपमानजनक फील उन, उसमें हुआ होगा। ह्यूमिलिएशंस का मतलब होता है स्टूडेंट्स के फील अशेम्ड, यानी कि उनके बचपन के साथ भी शायद कुछ ऐसी यादें जुड़ी हुई थी जो कि उनको बहुत बुरी लगती थी और जिसमें उनको शायद अपमानित होना पड़ता था। स्टिंकी का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि बैड स्मेल। तो अब जैसे ही वो बाहर खेलने के लिए जाता है तो जितने भी जो छोटे छोटे एनिमल्स हैं वो एकदम चिल्लाने लग जाते हैं, ओह कि यहाँ पर तो रोजर स्टिंकी स्कंक आ गया है, और वो सारे के सारे क्या करते हैं, दूर भाग जाते हैं। And Roger Skunk would stand there all alone, और जो रोजर स्कंक है वो वहाँ पर बिल्कुल अकेला ही खड़ा रह जाता है।
अभी जो रोजर स्कंक है बच्चों, इसकी आंखों से आंसू निकलने लग जाते हैं और ये सब सुनकर जो जो है उसके जो माउथ पे आ, उसके जो होठ है वो नीचे की तरफ आ जाते हैं, मतलब कि बिल्कुल इस तरीके से हो जाते हैं कि जैसे वो बहुत रूठ गई है, नाराज़ हो गई है ये सब सुनकर, और उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। और जैक भी जो क्या है उसकी आंखों से नीचे अपने हाथ को ऐसे फिंगर से लेकर आते हैं उसकी नोज़ से नीचे तक और बताते हैं कि उसकी आंखों से आंसू जो है किस वे में निकल रहे हैं। अब जो ने बहुत ही ज़्यादा फेंट और बहुत ही रफ़ आवाज़ में ये पूछा कि क्या वो आउल से नहीं मिला, और उसके साथ साथ जो उसका जो बॉडी स्ट्रक्चर था जो कि कवर के अंदर था, वो उसने क्या करा कि बहुत ही चिंता में आकर अपने पैरों को उसने एकदम से ऐसे थोड़ा सा स्ट्रेच कर लिया और उसको देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे वो बहुत ही ज़्यादा टेंस्ड हो गई है। अब जो ये सब देखकर बहुत ज़्यादा खुश था, आप में कोई भी कमी है तो दुनिया के लोग आपका किस तरीके से मजाक उड़ाते हैं, और इस ये जो सच्चाई थी वो जैक को लगता था कि जो को जाननी ज़रूरी है। लेकिन क्या हुआ कि जो डाउन स्टेयर्स थे वहाँ पर अचानक ही चेयर के स्क्रैप्ड होने की आवाज़ आई, यानी कि जैसे एक चेयर को ड्रैग किया गया है या खिसकाया गया है तो उसके उससे जो साउंड प्रोड्यूस होता है तो ऐसा साउंड उसको नीचे से आया और अचानक उसको ये ध्यान आया कि जो उसकी वाइफ है क्लेयर, वो क्या कर रही है, पेंट कर रही है लिविंग रूम को, वुडवर्क को, और उसको भी जाके उसकी हेल्प करनी है। अब क्योंकि उसको जाके अपनी वाइफ की हेल्प करनी थी तो इसलिए वो ये चाहता था कि जो जल्दी से सो जाए ताकि वो नीचे जाकर उसकी हेल्प करा सके, इसलिए उसने जल्दी से अपनी स्टोरी को कंटिन्यू कर दिया। अब वो क्या कहता है कि well he walked along very sadly and came to a very big tree and in the tip top of the tree was an enormous wise old owl. वो ये कहता है कि अब ठीक है, जो स्कंक है वो धीरे धीरे कहाँ गया, बहुत ही उदास होके वो एक बड़े से पेड़ के पास गया और जो बड़ा सा पेड़ था उसकी पीठ के पीछे उसको क्या मिला, इनॉर्मस का मतलब होता है बहुत बड़ा, कि बहुत बड़ा उसे एक बूढ़ा आउल मिला जो कि बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान था। गुड, अब ये गुड कौन कहती है, ये जो कहती है अपने फादर को। Mister Owl, Roger Skunk said. अब रोजर स्कंक क्या कहता है कि Mister Owl, all the others little animals run away from me because I smell so bad, कि जितने भी जो दूसरे छोटे छोटे एनिमल्स हैं वो मुझसे दूर भाग जाते हैं क्योंकि मेरे पास से जो स्मेल आती है वो बहुत बुरी आती है। So you do, the owl said, very very bad. अब जो आउल है वो कहता है कि भाई ये तो बहुत बहुत बुरा है। तो रोजर स्कंक क्या कहता है कि व्हाट कैन आई डू, कि अब मुझे क्या करना चाहिए। और ये कह के जो रोजर स्कंक है वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाता है। और अचानक से जो जो है वो बड़े ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है, जादूगर जादूगर। वो क्यों चिल्लाती है, क्योंकि उसे पता है कि जो स्टोरी है बिल्कुल सेम पैटर्न पे चलती है। अब ये जो रोजर स्कंक है आउल के पास गया है तो वो नेचुरली उसको Wizard के पास भेज देगा। तो इसलिए वो पहले से ही ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर देती है, जादूगर जादूगर। और जब वो चिल्लाती है तो एक छोटी सी जो गोल्डन बुक है वो उसके बेड से नीचे गिर जाती है। अब जो का इस तरीके से एक्साइटेड होकर चिल्लाना जैक को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो जो स्टोरी जो को सुना रहा है वो इसलिए सुना रहा है ताकि वो जल्दी से सो जाए और वो अपनी वाइफ की हेल्प करने जा सके। इसलिए वो गुस्से में जो को पूछता है कि स्टोरी तुम मुझे सुना रही हो या मैं तुम्हें सुना रहा हूँ। तो जो कहती है कि नो you मी, कि नहीं आप मुझे सुना रहे हो। तब जैक कहता है then lie down and be sleepy, कि तुम लेट जाओ और थोड़ा सोने की कोशिश करो इस स्टोरी को सुनते हुए। अब जो ऑथर है ऐसे ही एक पुराना किस्सा बताता है यहाँ पर बीच में कि जब जैक ने जो को ये बताया था कि जो स्पाइडर्स हैं वो बग्स को खा जाते हैं, कीड़े मकोड़ों को खा जाते हैं, तो उसने एकदम से क्या किया था कि अपनी मम्मी की तरफ वो टर्न हो गई थी और मम्मी से उसने पूछा था कि क्या ये सच है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो अब बड़ी हो रही है और वो हर बात में क्वेश्चन करने लगी है। अब उसको अब हर बात का जवाब चाहिए कि क्या ये सच है, क्या ये झूठ है, ये ऐसा है तो क्यों है, ये वैसा है तो क्यों है। तो जो अब बिल्कुल छोटी सी बच्ची नहीं रही है, वो हर चीज़ को इंटेरोगेट करने लगी है। और ऐसे ही एक दिन जब उसकी मम्मी थी क्लेयर, उन्होंने उसको बताया कि जो गॉड हैं वो स्काई में रहते हैं और हम लोगों के चारों तरफ रहते हैं। तब वो अपने पापा की तरफ घूमी थी और पापा को उन्होंने क्या पूछा था कि क्या सच में ही ये ऐसा होता है। और इसके साथ साथ उसने कैसे स्माइल दी थी, बहुत ही एक इंटरेस्टेड सी उसने स्माइल दी थी अपने फादर की तरफ और पूछा था कि क्या सच में जो मम्मी कह रही हैं ठीक है कि गॉड स्काई में रहते हैं और हमारे चारों तरफ रहते हैं। तो जैक ने उस वक्त उसको बड़ा ही आंसर दिया था। कर्टली का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा रूडली, कि उसने बड़ा ही रूडली उसको आंसर दिया था कि हाँ ये सिर्फ स्टोरीज़ में सच होता है, यानी कि उसने बिल्कुल एकदम से उसको सही सही जवाब ना दे के ये कहा कि हम जो कहानियाँ सुनाते हैं उन कहानियों में सच होता है, यानी कि रियलिटी में होता है या नहीं इसके बारे में वो कोई क्लैरिफाई नहीं करता जो को। अब जब जैक उसे डांट देता है कि अब तुम लेट जाओ और लेट के आ, सोने की कोशिश करो, तो अब वो क्या करती है कि अपने हेड को वो क्या करती है पिलो के ऊपर रख लेती है और फिर अपने पापा को बोलती है आउट ऑफ your head, यानी कि ठीक है तुम ही सुनाओ। Well the owl thoughts and thought, अब वो कहते हैं कि ठीक है, अब जो आउल है वो बहुत सोचता है। At last he said why don't you go see the wizard, कि आखिर तुम जादूगर से जाकर क्यों नहीं मिलते। अब जो जो है वो फिर से अपने फादर को क्या करती है, इंटरप्ट करती है। वो पूछती है डैडी, तो उसके डैडी कहते हैं कि क्या, तो वो कहती है कि आर मैजिक स्पेल्स रियल्स, कि क्या जितने भी जादुई मंत्र होते हैं वो क्या सच में ही होते हैं। और अब ये एक नया फेस था, ये नया फेस क्या था कि बिल्कुल लास्ट मंथ से अब ये एक बिल्कुल रियलिटी वाला फेस चलने जा रहा था कि यानी अब जैक उसे जो भी कुछ सुनाता है वो उसकी रियलिटी को जानने की कोशिश करती है, उस चीज़ों को इंटेरोगेट करती है और ये पूछती है कि क्या ये सच है या ये झूठ है। अब बार बार जो का इस तरीके से इंटरप्ट करना और एक्साइटेड हो जाना जैक को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। और अब ये चीज़ें जो होती हैं कि उसको स्टोरी से भी थोड़ा सा क्या करती हैं, उसको हटा देती हैं, मतलब कि इंटरप्ट कर देती हैं। तो अब वो आगे से कंटिन्यू करता है। दी आउल सेड कि अब आउल उसे क्या बताता है कि अब तुम जाओ और कहाँ पे जाओगे, वहाँ पर तुम्हें डार्क वुड्स मिलेंगे, यानी कि थोड़ा सा पेड़ों के नीचे अंधेरा सा मिलेगा। अंडर द एप्पल ट्रीज़, जहाँ पर कि सेब के पेड़ होंगे, एप्पल ट्रीज़ होंगे, उसके नीचे एक स्वैम्प होगा। स्वैम्प क्या होता है कि एक अनकल्टिवेटेड ग्राउंड होता है स्टूडेंट्स, जहाँ पर कि पानी इकट्ठा हो जाता है, यानी कि गड्ढा सा बन जाता है। और ओवर द क्रिक, यानी क्रिक का मतलब होता है एक छोटी सी नदी। तो वो कहता है कि तुम जाओ जहाँ पर कि डार्क वुड्स होंगे, एप्पल ट्रीज़ के नीचे तुम्हें एक स्वैम्प मिलेगा और नदी के पार, अब नदी के पार क्या, अब जो फिर से एक क्वेश्चन कर देती है, व्हाट्स ए क्रिक, कि ये क्रिक क्या है। तो अब जैक उसे बताते हैं और लिटिल रिवर की एक छोटी सी नदी। अब ओवर द क्रिक, क्रिक के पार क्या है कि वहाँ पर तुम्हें विजार्ड्स का हाउस मिलेगा, वहाँ पर तुम्हें उसका घर मिलेगा। और अब जो है ये जो रोजर स्कंक है, अब इस रास्ते पर वो चल पड़ता है और जल्दी वो क्या देखता है कि एक छोटा सा वाइट हाउस है। और जब वो वहाँ पे जाके क्या करता है, रैप्ट करता है डोर पर। तो रैप्ट करना क्या होता है कि अपनी फिस्ट को, अपनी मुट्ठी को बना के हम दरवाजे पे नॉक करते हैं, थोड़ा सा उसको ब्लो करते हैं बार बार, ताकि कि एक आवाज़ प्रोड्यूस हो, एक साउंड प्रोड्यूस हो और अंदर जो भी है वो इस चीज़ को सुनकर बाहर आए। अब वो किस तरीके से नॉक करता है ये दिखाने के लिए जैक भी क्या करता है, रैप्ट करता है विंडो के सिल को, यानी कि जो विंडो है, खिड़की है, उसके किनारे को वो भी क्या करता है, रैप्ट करता है, टक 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 से इस तरीके से करके एक साउंड को प्रोड्यूस करता है। और अंडर द कवर्स की जो उसने बेड शीट्स ऊपर ले रखी है और अंडर द कवर्स की जो उसने शीट ऊपर ले रखी है जो ने, अब वो क्या करती है कि अपने बॉडी को एकदम से अंदर क्लेंच्ड कर देती है। क्लेंच्ड का मतलब होता है कि अपनी बॉडी को एकदम से टाइट बॉल की तरह क्या करती है, इकट्ठा कर लेती है। तो वो भी बड़ा ही एक्साइटेड हो जाती है इस साउंड को सुन के और अपने आप को एकदम से इकट्ठा कर लेती है। और उसके बाद क्या होता है कि एक छोटा सा लिटिल ओल्ड मैन बाहर आता है जिसकी एक लंबी सी दाढ़ी होती है और उसने एक ब्लू कलर का हैट डाला हुआ होता है और वो उससे पूछता है, एह what is what you want, you smell awful, कि क्या है, क्या चाहते हो, तुम्हारे में से एक बहुत ही बुरी स्मेल आ रही है।
अब जो ये जादूगर की आवाज़ होती है, ये जैक क्या करता है, अपने खुद के इफ़ेक्ट से प्रोड्यूस करता है। अब वो क्या करता है इसके लिए कि अपनी नाक को थोड़ा सा ऊपर चढ़ा लेता है, अपने फेस को थोड़ा सा रिंकली बना लेता है और अपनी आँखों को थोड़ा सा गीला सा कर लेता है। तो इस तरीके से वो एक इफ़ेक्ट ला के जादूगर की वॉइस की नकल उतारता है। साथ साथ उसे ऐसा भी लगता है कि वो ओल्ड मैन को बहुत ही ज़्यादा से क्या कर सकता है, एक्ट कर सकता है। I know it, Roger Skunk said. अब रोजर स्कंक कहता है कि मुझे पता है कि जितने भी छोटे छोटे एनिमल्स हैं मुझसे दूर भाग जाते हैं और एक बहुत बड़े बुद्धिमान आउल ने मुझे कहा था कि तुम मेरी हेल्प करोगे। अब जो Wizard है वो क्या कहता है, ए well maybe come on in, don't get too close. कहते कि हो सकता है शायद, चलो अंदर आओ लेकिन मेरे बहुत नज़दीक मत आना। अब now inside there were all their magic things all jumbled together in a big dusty heap because the wizard did not have any cleaning lady. अब अंदर क्या था वो बताते हैं जैक जो को कि जो जब वो अंदर जाता है तो अंदर क्या देखता है कि जितनी भी जो मैजिक चीज़ें होती हैं वो सारी की सारी जंबल हैं, एक दूसरे के ऊपर पड़ी हुई हैं और वहाँ पर क्या है, एक बहुत बड़ा सा डस्टी हीप है। डस्टी हीप मतलब एक ढेर है बहुत बड़ा सा डस्ट का, और वहीं पे वो सारी चीज़ें एक दूसरे के ऊपर एक ढेरी के रूप में पड़ी हुई हैं और उन्होंने क्या बना लिया है, एक डस्टी हीप बना लिया है। अब यहाँ पर ऐसा क्यों था, क्योंकि Wizard के पास कोई भी क्लीनिंग करने वाली लेडी नहीं थी। अब जैक फिर से क्वेश्चन पूछती है, क्यों क्यों भाई वहाँ पे इतना गंदा क्यों था? तो अब वो बताता है कि क्योंकि वो एक जादूगर था और बहुत ही बूढ़ा था तो वो सफाई नहीं कर सकता था। अब फिर से वो पूछती है कि क्या वो मर गया? तो अब जैक बताता है कि नहीं, जादूगर कभी नहीं मरते। अब इसके बाद जो वो Wizard है वो क्या करता है, रुमेज्ड का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, कि किसी चीज़ को ढूंढना बहुत ही अनसिस्टमेटिक तरीके से। तो वो जो एक हीप होता है, बहुत बड़ा जो ढेर सा बना होता है उसकी जादुई चीज़ों का, तो वो उसमें से किसी चीज़ को ढूँढने लगता है बहुत ही अनऑर्गेनाइज तरीके से, और वहाँ से वो क्या निकालता है, अपनी एक पुरानी स्टिक निकालता है जिसको कि वो मैजिक वैन बोलता है। और इसके बाद वो रोजर स्कंक से पूछता है कि तुम कौन सी स्मेल पसंद करते हो। अब जो रोजर स्कंक है वो थोड़ा देर सोचता है और सोचने के बाद कहता है रोजेस की, यानी कि गुलाब की। तो अचानक से जो जो है वो क्या करती है, स्मगली। स्मगली का मतलब होता है स्टूडेंट कि बहुत ही सेटिस्फेक्शन के साथ, कि उसको एकदम से संतुष्टि होती है और वो कहती है यस गुड, कि भाई रोज़ की जो स्मेल होती है ये तो बहुत अच्छी होती है, और उसने बहुत अच्छा जवाब दिया है। अब स्टूडेंट्स ट्रांस का मतलब होता है कि हाफ कॉन्शियस स्टेट, यानी कि अपनी आँखों को वो क्या करता है, आधी सी थोड़ी बंद कर लेता है और आधी आधी खोल के रखता है गेज का मतलब कि वो लगातार जो के फेस को देखता है, एक टक देखता है। और चैंटेड का मतलब कि वो कुछ वर्ड्स को क्या करता है, सिंग सॉन्ग करता है, मतलब कि एक राइम्स के अंदाज में कुछ गाना शुरू कर देता है। अब वो अपनी छोटी सी बेटी जो को एक्चुअली में एक जादूगर बन के एक मंत्र सुनाता है कि अब जादूगर किस तरीके से एक्ट कर रहा है।
Abracadabra, hocus poo, Roger Skunk, how do you do? Roses, posies, pull any year, Roger Skunk, you never fear, bingo.
अब वो थोड़ा सा रुक जाता है और क्या देखता है वो कि जो जो है उसके फेस पर बड़ा ही रैप्ट एक्सप्रेशन आ चुका है। रैप्ट का मतलब होता है कि बहुत ही वो फैसिनेटेड हो गई है, यानी कि कल्पना में डूब गई है। और अब वो ये देखता है कि जो उसकी बेटी है उसके जो नोस्ट्रिल हैं वो थोड़े से ऊपर की तरफ चढ़ गए हैं बहुत ही एक्साइटमेंट की वजह से, और उसके जो आईब्रो हैं वो भी ऊपर की साइड थोड़े से आ गए हैं। और उसके साथ साथ जो उसकी ग्रिन है, ग्रिन का मतलब होता है स्टूडेंट्स की स्माइल ब्रॉडली, कि बहुत ही ज़्यादा ब्रॉडली हंसना, खुलकर हंसना। तो वो बड़ा ही स्माइल जो करती है, बड़ी ही ब्रॉडली स्माइल करती है। और उस वक्त उसके फेस को देखकर, उसके एक्सप्रेशंस को देखकर जैक जो है वो सरप्राइज्ड हो जाता है। क्यों? क्योंकि बिल्कुल सेम एक्सप्रेशन उसकी वाइफ के फेस पर आते हैं खुशी के, जब वो कॉकटेल पार्टीज़ में होती है और लोगों से मिलती है। अचानक से ही क्या होता है स्टूडेंट कि वो बुदबुदाता है कि जो विजार्ड्स का हाउस है वो सारा का सारा क्या है, रोजेस के स्मेल से महक उठता है, यानी कि जो रोजर स्कंक की जो बैड स्मेल थी वो कन्वर्ट हो जाती है रोजेस की गुड स्मेल में। तो अचानक से रोजर फिश चिल्लाता है कि वाह रोजेस है, मतलब कि बहुत ही इरिटेट सा होके बोलता है कि इस सारे काम के तुम्हें सेवन पेनीज मुझे देने पड़ेंगे। तो इतनी में जो जो है वो एकदम इंटरप्ट करती है, डैडी ये क्या, रोजर स्कंक है, आपने कहा रोजर फिश, रोजर फिश थोड़ी ना है, वो तो रोजर स्कंक है। तो जैक कहता है यस स्कंक, हाँ कि हाँ वो स्कंक है। तो वो फिर से कहती है लेकिन आपने कहा रोजर फिश। तो जो जैक को कहती है कि डैड आप इतने सिली कैसे हो सकते हो? तो जैक कहता है कि हाँ वाकई ही तुम्हारे जो डैडी हैं थोड़े से सिली हैं। अच्छा आप बताओ कि हम कहाँ थे, और अच्छा अब ये तो तुम्हें पता ही है कि पेनिस के बारे में क्या होगा, यानी कि जो Wizard ने पैसे मांगे हैं वो कोई रास्ता भी बता देगा उन पैसों को लाने के लिए। पर जो, जो है वो बहुत ही ज़्यादा डूब चुकी है स्टोरी के अंदर और वो चाहती है कि अब उसको स्टोरी का एवरी पार्ट सुनाया जाए। तो वो कहती है से इट, कि नहीं आप आगे बताओ। तो जैक कहता है ओके। अब जो रोजर स्कंक है वो क्या कहता है कि लेकिन मेरे पास तो फोर ही पेनीज हैं और आप मांग रहे हो मेरे से सेवन पेनीज, अब मैं तीन पेनीज कहाँ से लेकर आऊँगा। और ये कहकर वो रोने लग जाता है। अब जब वो रोता है तो ये सुनकर जो भी जो है अपने फेस को बिल्कुल रोने जैसा बना लेती है, लेकिन इस टाइम जो उसका फेस होता है उसके फेस पे कोई भी ट्रेस ऑफ सिंसेरिटी नहीं होता, यानी कि किसी भी तरीके से ऐसा लगता है कि वो बड़ा ही उसने नकली सा रोने जैसा फेस बनाया है। असल में वो बिल्कुल भी इमोशनल नहीं हुई है, सिर्फ वो इमोशनल होने को एक्ट कर रही है, एक्टिंग कर रही है। अब ये जो चीज़ें होती हैं ये जैक को क्या करती हैं, अनॉयड करती हैं। अब नीचे से फिर से डाउन स्टेयर से है कुछ फर्नीचर को इधर उधर हिलाने की आवाज़ें आती हैं। रम्बल्ड का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि कोई डीप साउंड यानी कि कोई बड़ा ही भारी फर्नीचर जैसे हिलाया जाता है तो जो जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको कहते हैं रम्बल्ड। अब वो सोचता है कि जो क्लेयर को बहुत हैवी चीज़ें नहीं हिलानी चाहिए because क्योंकि वो सिक्स मंथ्स क्या है, प्रेग्नेंट है और ये उनका थर्ड बेबी है। थर्ड बेबी कैसे कि एक तो जो है और दूसरे उसका भाई है बॉबी जो कि दो साल का है और जो सोया हुआ है। अब जो है वो थर्ड बेबी को एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो अब जो Wizard उसको कहता है कि ओके तुम्हारे पास फोर पेनीज है, कोई बात नहीं। तो वो कहता है कि ठीक है तुम एक लेन के पास जाओ, जब एंड ऑफ the लेन होगी वहाँ पर तुम तीन बार घूमना तो वहाँ पर तुम्हें एक मैजिक वेल दिखाई देगा यानी कि एक जादुई कुआँ दिखाई देगा और वहाँ से तुम्हें थ्री पेनीज मिल जाएंगी। हमेशा की तरह जो जादूगर होता है वो पैसे लाने का एक रास्ता रोजर स्कंक को बता देता है। अब वो क्या करता है कि वैसे वैसे जाता है जैसे जैसे जादूगर ने उसे बताया होता है और वहाँ से जाकर वो क्या करता है कि थ्री पेनीज लाकर जादूगर को दे देता है। और इसके बाद वो भागा भागा कहाँ जाता है, अपने वुड्स लैंड में जाता है, वहीं जाता है जहाँ से वो आया होता है। और वहाँ पर छोटे छोटे एनिमल्स उसके चारों तरफ इकट्ठा हो जाते हैं क्योंकि अब वो एक बहुत ही अच्छी स्मेल को क्या कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है। बहुत ही अच्छी गुलाब की खुशबू उसमें से आ रही है। तो वो सारे के सारे क्या हैं, बहुत सारे गेम खेलते हैं, टैग खेलते हैं, बेसबॉल खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, बास्केटबॉल खेलते हैं, और इसके साथ साथ हॉकी हो गई, सॉसर हो गई और पिकअप स्टिक्स भी खेलते हैं। अब ये पिकअप स्टिक्स कौन सा गेम है स्टूडेंट? तो जो कोई भी ये समझ में नहीं आता है कि ये कौन सा गेम है तो वो भी पूछती है व्हाट्स पिकअप स्टिक्स, कि पिकअप स्टिक्स क्या है। तो अब वो ये बताते हैं कि ये जो गेम है इसमें स्टिक्स के साथ इसको खेला जाता है। अब जिस तरीके से जो विजार्ड्स है उसने अपने मैजिक वैंड से जादू किया था, काइंड ऑफ। अब जैक ऐसा पूछती है कि बिल्कुल ये स्टिक क्या उसी तरीके से है जिस तरीके से विजार्ड्स का मैजिक वैंड था और उससे वो जादू करता था। तो अब वो सारे के सारे वो गेम को खेलते हैं और हंसते हैं। और उसके बाद जो है दोपहर के समय क्या होता है, सभी सभी अपने अपने घर चले जाते हैं भागे भागे अपनी अपनी मम्मीज़ के पास।
अब जो जो है अपने हाथों को बड़े ही एक्साइटमेंट के साथ क्या करती है कि फर्स्ट करती है और वो क्या कर रही है, विंडो के बाहर देख रही है। विंडो के बाहर क्या है कि दिन खिला हुआ है और उसकी जो शेड है वो कर्टेन से अंदर आ रही है। अब वो ये सोच रही है कि स्टोरी तो अब ख़त्म हो गई क्योंकि जो स्कंक है वो अच्छी स्मेल में आ चुका है और अपनी अच्छी स्मेल के साथ अपने घर अपनी मम्मी के पास चला गया है। It means कि स्टोरी अब एंडिंग पॉइंट पर है। लेकिन जो जैक है इसको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई भी वुमेन जो है इस तरीके से पहले से ही कोई ग्रांटेड ले ले, और वो तब तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। अप्रहेंसिव का मतलब होता है students fearful that something bad और अनप्लीजेंट will happen, कि अब ये उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई उसकी बातों को, उसके शब्दों को इम्पोर्टेंस ही ना दे। वो फिर से जो को कहता है कि जो क्या तुम सुन रही हो, तो जो कहती है यस। तो वो कहते हैं क्योंकि स्टोरी जो थी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी, तो वो फिर से उसको सुनने में क्या लगता है कि उसको लगता है कि अभी आगे भी कुछ है, तो आगे भी बहुत ही अच्छा कुछ होने वाला है। तो अब रोजर स्कंक्स की जो मम्मी होती है वो कहती है कि अरे ये कैसी ऑफुल स्मेल है, ऑफुल मतलब कि ये कैसी अजीब सी बैड स्मेल आ रही है। तो एकदम से जो जो है वो बड़ी ही सरप्राइज्ड हो जाती है और वो पूछती है व्हाट, कि भाई ये क्या, क्योंकि रोजर स्कंक जो था कि भाई उसके अंदर से तो बहुत ही रोजेस की स्मेल आनी चाहिए और उसकी मम्मी उस स्मेल को देखकर कह रही है कि ये कैसी बैड स्मेल आ रही है, तो ये तो बड़ा अजीब है। रोजर स्कंक कहता है कि ये मैं हूँ मम्मी और मैं बिल्कुल रोजेस की तरह स्मेल कर रहा हूँ। अब वो कहती है कि किसने तुम्हें इस तरीके से बनाया कि तुम्हारी ओरिजिनल स्मेल को जिसने चेंज कर दिया। तो वो बोलता है कि विजार्ड्स की जादूगर ने। अब वो कहती है वेल, लेकिन वो बिल्कुल भी खुश नहीं होती। अब रोजर स्कंक की मम्मी कहती है कि तुम मेरे साथ आओ, हम दोनों अभी इसी वक्त चलेंगे और मैं उस ऑफुल Wizard के पास जाऊंगी और तुम्हें वापस से वैसा ही बनाकर लेकर आऊंगी। अब ये सुनते ही जो जो है वो एकदम से सेटअप हो जाती है और उसके जो हैंड्स हैं वो डैबलिंग करने लग जाते हैं हवा में, ऐसे वो लहराने लग जाती है, बहुत ज़्यादा वो जैसे डर जाती है और वो एकदम से बोलती है but daddy then he said about the other little animals run away. तो वो अपने डैडी को कहती है कि लेकिन डैडी उसे अपनी मम्मी को बताना चाहिए था कि जो दूसरे एनिमल्स हैं वो उसे देखकर दूर भाग जाते हैं। Her hand scattered off into the underbrush. Scattered off का मतलब होता है कि उसने एकदम से अपने हाथों को अंदर ले लिया, अंडर ब्रश मतलब चादर के अंदर उसने अपने हाथों को छुपा लिया। तो अब जैक कहते हैं ऑल राइट। अब वो जो रोजर स्कंक है वो अपनी मम्मी को कहता है कि but mummy all the others little animals run away, कि मुझे देखकर जो दूसरे छोटे एनिमल्स हैं वो हमेशा भाग जाते थे। तब उसकी मम्मी कहती है I don't care, you smelt the way a little skunk should have and I am going to take you right back to that wizard. And she took an umbrella and went back with Roger Skunk and hit that wizard right over the head. अब वो कहती है उसकी मम्मी कि मुझे कुछ परवाह नहीं है कि दूसरे एनिमल्स तुम्हें देखकर भाग जाते हैं, बल्कि मुझे तो अपना वही छोटा सा स्कंक चाहिए जो कि पहले जैसी स्मेल करता हो, और तुम अभी मेरे साथ चल रहे हो और हम उस तुम और तुम अभी मेरे साथ चल रहे हो और हम उस ऑफुल विजार्ड्स के पास जाएंगे। इसके बाद वो एक अम्ब्रेला लेती हैं और उसके साथ विजार्ड्स के पास जाती हैं और उसके सिर में जाकर उस अम्ब्रेला से क्या करती हैं, हिट कर देती है। अब जो जो है वो एकदम से बोलती है no and put her hand out to touch his lips, yet even in her agitations did not quite dare to stop the source of truth. अब वो एकदम से चिल्लाती है नो, और ऐसा कह के वो अपना हाथ जो है जैक के लिप्स पर रख देती है कि इसके आगे तुम कुछ भी मत बोलो कि जो तुम बोलने चाह रहे हो। अपने डैडी को वो रोकना चाहती है, लेकिन अभी वो इतनी बड़ी नहीं है कि अपने डैडी को वो ट्रुथ कहने से रोक सके या किसी चीज़ से रोक सके। अब जो की ऐसी हरकत देखकर जो जैक है वो और भी ज़्यादा इंस्पायर हो जाते हैं स्टोरी को सुनाने के लिए। जो आगे से खुद ही जोड़ती है कि अगर उसकी मम्मी ने अम्ब्रेला से Wizard को हिट किया तब तो Wizard ने भी उसकी मम्मी को हिट किया होगा उसके हेड पे, और उसके बाद भी उन्होंने स्कंक को चेंज नहीं किया होगा। अब ये जो जो है अपना रिएक्शन देती है क्योंकि वो जैसा चाह रही है वो वैसे ही स्टोरी को मोल्ड करना चाहती है अपनी अकॉर्डिंग। जैक कहते हैं नो कि भाई ऐसा नहीं हुआ। अब Wizard उन्हें बोलता है कि ओके, यानी कि जादूगर ने स्कंक की मम्मी को कहा कि ठीक है, और उसके बाद उन्होंने रोजर स्कंक को उसकी ओरिजिनल स्मेल में चेंज कर दिया। अब जो रोजर स्कंक है वो रोजेस की स्मेल नहीं प्रोड्यूस कर रहा था। अब उसके पास से दोबारा से बहुत गंदी सी स्मेल आने लगी थी। अब जो कहती है बट the other little ऐसे करके बोलती है, तो उसके डैडी बोलते हैं, तो जैक बोलते हैं कि जो it's daddy story, shall daddy not tell you any more stories, कि ये डैडी की स्टोरी है और क्या तुम चाहती हो कि डैडी तुम्हें और स्टोरी ना सुनाए। अब उसके ब्रॉड फेस पे जब सनलाइट आके पड़ रही थी तो वो बहुत ही ज़्यादा एस्टाउंडेड लग रहा था, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा वो शॉक्ड लग रही थी कि ये कहानी में कैसा मोड़ आ गया है।
अब जैक सोचती है कि ये क्या हो गया। इसके बाद जो रोजर स्कंक है और उसकी जो Mommy है वो अपने घर चले जाते हैं और इतने में ट्रेन की आवाज़ सुनाई देती है उनको, वो चुक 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 चुक, और ट्रेन जो है आ रही है। और उस ट्रेन के साथ क्या है, रोजर स्कंक के जो डैडी आ रहे हैं हमेशा की तरह बोस्टन से। और उसके बाद वो सारे मिलकर क्या करते हैं, रात का सफ़र करते हैं, यानी कि रात का वो खाना खाते हैं। और उसमें वो क्या खाते हैं, लीमा बीन्स खाते हैं। लीमा बीन्स एक एडिबल फ्लैट वाइटिश बीन होती है स्टूडेंट्स। सैलरी वो खाते हैं। सैलरी क्या होता है कि एक कल्टीवेटेड प्लांट होता है पार्सले फैमिली का, तो वो सैलड के रूप में खाया जाता है, तो सैलरी खाते हैं। लिवर खाते हैं, यानी कि किसी एनिमल का कोई लिवर होगा, और मैश्ड पोटैटोज़ होते हैं उसमें, और पाई ओ मतलब कि एक डेजर्ट होती है जो मीठी स्वीट डिश होती है, उसमें वो पाई ओ माई नाम का डेजर्ट करते हैं। और जब रोजर स्कंक अपनी मम्मी के साथ सोने के लिए बिस्तरे पर जाता है, बेड पर जाता है, तो जो उसकी मम्मी है वो क्या करती हैं, उसको हग कर लेती हैं और कहती हैं कि अब तुम बिल्कुल मेरे लिटिल बेबी स्कंक की तरह स्मेल कर रहे हो दोबारा से, और वो उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं। And that's the end of the story. और यहाँ पर स्टोरी जो है ख़त्म हो जाती है। अब जो पूछती है, लेकिन डैडी, अब जैक कहते हैं क्या कि जो दूसरे छोटे-छोटे एनिमल्स थे वो तो दूर भाग जाते थे। तो जैक कहते हैं कि no, because eventually they got used to the way he was and did not mind it at all, कि नहीं, क्योंकि वो सभी जो हैं उसकी उस स्मेल से फैमिलियर हो जाते हैं और अब वे उसको ज़्यादा माइंड नहीं करते हैं। इवेंचुअली का मतलब होता है फाइनली, कि फाइनली वो सभी दोस्त बन जाते हैं। व्हाट्स इवेंचुअली, तो जो इस तरीके से बोलती है, एक्चुअली वो जो वर्ड बोल रही है वो इवेंचुअली वर्ड बोलने की कोशिश कर रही है जो उसके फादर ने अभी बोला, तो वो उसको थोड़ा सा बिगाड़ कर बोलती है, जैसे छोटे बच्चे बोलते हैं इवेंचुअली ऐसे करके बोलती है। तो अब वो पापा को बोलती है कि ये मम्मी कितनी स्टूपिड है। तो एकदम से जो जैक है उसकी बात पर एकदम रिएक्शन देते हैं, वो कहते हैं नो it was not, कि नहीं वो ऐसी नहीं है। और इस तरीके से वो बोलते हैं। एम्फेसिस का मतलब होता है स्टूडेंट कि जैसे कि कोई स्पेशल वैल्यू दी जा रही है किसी चीज़ को। अब एकदम से जो को कैसा लगता है कि शायद उसकी इस बात का रिएक्शन जो हुआ है वो उसके डैडी पर हुआ है और उसके डैडी ने इस चीज़ को अपनी मदर के साथ जोड़कर देखा है और वो इस वक्त क्या कर रहे हैं, अपनी मदर को डिफेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। या तो ये जो चीज़ है, ये बड़ी ही उसे थोड़ी सी अजीब लगती है। अब वो जो जैक है थोड़ा सा रूडली बोलते हैं जो को कि अब मैं ये चाहता हूँ कि तुम अपना जो ये बड़ा सा जो अपना हेड है वो पिलो के ऊपर रखो और एक लंबी नैप लेने की कोशिश करो। नैप मतलब कि जो दिन के समय थोड़ा सा सोना होता है, कि तुम एक लंबी नैप लेने की कोशिश करो।
अब वो क्या करता है, वो एडजस्ट करता है अपनी कर्टेंस को कि जहाँ से जो बाहर की जो रोशनी है क्रैकों के अंदर आ रही है, तो कि बाहर की कोई लाइट अंदर ना आए। और इसके बाद वो बड़ा ही टिप टो, टिप टो का मतलब होता है स्टूडेंट कि बहुत ही दबे पाँव चलना। इसके बाद वो बिल्कुल दबे पाँव दरवाजे की तरफ जाता है। प्रीटेंस का मतलब होता है कि किसी भी झूठी बात को सच साबित करना। अब ये जैक को भी पता है कि जो अभी सोई नहीं है, लेकिन वो इस तरीके से एक्ट करता है कि जैसे उसे लग रहा है कि जो सो गई है। वो क्या करता है कि खिड़की के जो कर्टेन है उसको ठीक करता है और दबे पाँव जाता है दरवाजे की तरफ और दरवाजे को बंद कर जाता है। लेकिन जब वो जैसे ही टर्न होता है कि जैसे ही वो मुड़ता है तो वो बेड के जो कवर्स होते हैं उसके ऊपर क्या है जंप कर रही होती है और उसकी तरफ देख रही होती है। अब एकदम से जैक उसको कहते हैं कि हे भाई तुम कवर्स के अंदर जाओ और जल्दी से फटाफट एक फास्ट स्लीप लेने की कोशिश करो, देखो बॉबी भी सो गया है। बॉबी कौन है? बॉबी उसका छोटा भाई है। अब वो क्या है, she stood up at bouncing gingerly on the springs. अब ये क्या कर रही है कि जिंजरली का मतलब है स्टूडेंट्स कि केयरफुल होके कॉशंस के साथ वो स्प्रिंग्स के ऊपर जो मैट बिछा हुआ है उसके ऊपर बाउंस कर रही है, खड़ी हुई है उसके ऊपर और लगातार उछल रही है। अब वो एकदम से कहती है डैडी, तो जैक कहते हैं व्हाट? कहते हैं tomorrow I want to tell me the story that wizards took that magic wand and hit that mommy, her plump arms chopped forcefully right over the head. अब वो कहती है अपने हाथों को फोर्सफुली एक्ट करते हुए बताती है कि जैसे किसी को मारा जाता है इस तरीके से वो अपने हाथों से एक्ट करती है और अपने डैडी को कहती है कि कल आप मुझे स्टोरी ये आगे कंटिन्यू करोगे और आप मुझे बताओगे कि जादूगर ने मोमी को अपने मैजिक वैंड से हिट किया, कहाँ पर हिट किया, बिल्कुल उनके सिर के ऊपर हिट किया। अब जैक कहते हैं कि नहीं, यह कोई स्टोरी नहीं है। जो मेन पॉइंट था वो क्या था कि जो लिटिल स्कंक था वो अपनी मम्मी से बहुत ज़्यादा प्यार करता है दूसरे लिटिल एनिमल से ज़्यादा। दूसरे लिटिल एनिमल उन्हें क्या कहते हैं क्या नहीं कहते उससे उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि उससे ज़्यादा वो अपनी मम्मी को प्यार करता है और उसकी बात मानता है। और उसके साथ साथ वो ये भी जानता है कि जो उसकी मम्मी है वो बिल्कुल ठीक है। तो वो कहता है कि नहीं, कल मैं तुम्हें ऐसी कोई बात नहीं बताऊंगा कि जिसमें मैं तुम्हें ये कहूँ कि Wizard ने Mommy को हिट किया है। Do it. अब वो कहती है कि नहीं ये करो। और इसके बाद वो क्या करती है, अपने लेग्स को बड़े ज़ोर ज़ोर से किक करना शुरू कर देती है। अपने बेड के ऊपर वो बड़ी गहरी सांस लेती है और इतना ज़ोर ज़ोर से जंप करती है कि जो उसके जो स्प्रिंग्स हैं बेड के वो भी कंप्लेंट करने लग जाते हैं, यानी कि वो इतना ज़ोर ज़ोर से जंप कर रही है और लगातार जिद कर रही है कि नहीं आपको ऐसा करना पड़ेगा। और ऐसा वो इससे पहले भी कई बार कर चुकी है और इससे पहले लेकिन वो बिल्कुल भी हंसती नहीं थी। Say it daddy, well we will see. अब वो कहते हैं कि नहीं डैडी आपको ये कहना पड़ेगा।
तो जैक कहते हैं कि ठीक है, देखेंगे, बाद में देखेंगे, लेकिन अभी तुम रेस्ट करो, अपने बेड पर जाओ, क्योंकि तुम एक बहुत अच्छी लड़की हो। अब वो दरवाजे को बंद करता है और डाउन स्टेयर जाता है। वहाँ पर वो क्या देखता है कि जो क्लेयर है वो उसने क्या कर रखे हैं, न्यूज़पेपर को स्प्रेड किया हुआ है और एक पेंट का जो कैन है उसको ओपन किया हुआ है और न्यूज़पेपर उसने जगह जगह इसलिए बिछाए हुए हैं ताकि उसका जो पेंट है वो फ्लोर को ख़राब ना कर दे। और उसने क्या पहना हुआ है, एक ओल्ड शर्ट पहनी हुई है, किसकी, वो भी पहनी हुई है उसने जैक की। किसके ऊपर पहनी हुई है, उसने अपनी मैटरनिटी स्मोक डाली हुई है, यानी कि जब लेडी कोई प्रेग्नेंट होती है तो वो बड़े ही ढीले ढाले से कपड़े डालती है, तो उसी को बोलते हैं मैटरनिटी स्मोक। तो अब उसने अपनी मैटरनिटी स्मोक की ड्रेस के ऊपर जैक की पुरानी सी कोई टी शर्ट डाली हुई है। और इसके साथ साथ वो जो चेयर की जो रेल होती है उसको क्या कर रही है, ब्रश के साथ उसको आ, पेंट कर रही है। अब ऊपर से उसे आवाज़ें आ रही हैं फुट स्टेप की, और वो समझ जाता है कि जो इधर से उधर दौड़ रही है, चल रही है, उसकी वाइब्रेट नीचे आ रही है। तो वो एकदम से जो को बोलता है, Jo shall I come up there and spank you, यानी कि क्या मैं ऊपर आऊँ और ऊपर आकर तुम्हें थप्पड़ लगाऊँ। अब वो जो फुट स्टेप्स हैं वो क्या होते हैं, रुक जाते हैं, वो थोड़ा सा डर जाती है। अब वो जो क्लेयर है वो अपने हस्बैंड को कहती है कि क्या ये एक बहुत लंबी स्टोरी थी। तो अब वो जैक कहता है द पुअर किड के जो जो है वो बहुत ही पुअर है, अब वो आंसर करता है। और उसके बाद वो क्या करता है, अब वो अपनी साथ साथ अपनी वाइफ को भी देख रहा है कि जो उसकी वाइफ है कितनी लेबर में है, सिक्स मंथ से प्रेग्नेंट है, और इसके बाद भी वो क्या कर रही है, काम कर रही है। उनके चारों तरफ लकड़ी के फर्नीचर बिखरे हुए थे, जैसे कि केज ऑफ मोल्डिंग्स थे, रेल्स थी, बेस बोर्ड्स थे जो उनके चारों तरफ थे। और कुछ फर्नीचर तो अभी अपने पुराने पेंट में ही था। पुराना पेंट कौन सा था, ओल्ड टैन था, यानी कि टैन का मतलब होता है लाइट ब्राउन कलर। और कुछ को जो क्लेयर है उनकी वाइफ है वो आइवरी कलर में पेंट कर चुकी थी। आइवरी कलर जो होता है वो वाइट कलर को बोलते हैं। अब उनके चारों तरफ जो था ये बड़ा ही अगली सा सीन था, कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। तो जैक को ऐसे लगता है कि जैसे वो पिंजरे के अंदर अपनी वाइफ के साथ है, और अब वो अपनी वाइफ से बात नहीं करना चाहता था, अपनी वाइफ के साथ मिलकर काम भी नहीं कराना चाहता था, और यहाँ तक कि इवन तक उसे टच नहीं करना चाहता था, कुछ भी नहीं करना चाहता था। तो ये जो कहानी है, ये जो स्टोरी है, यहाँ पर एंड हो जाती है। और ये एंड जो होती है स्टोरी, तो ये बड़ी ही एक अजीब सी कंडीशन छोड़ के जाती है कि जो जैक है वो अपनी बेटी को एक तो स्टोरी सुनाता है और अपनी स्टोरी के अंदर वो अपनी बेटी को जैसा चाहे वैसा कुछ भी सुनाता चला जाता है, और जो उसकी बेटी है वो भी इसी तरीके से चाहती है कि जो स्टोरी का एंड हो उसके मन मुताबिक हो।
और चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े। तो हम जो स्टोरी बच्चों को सुनाते हैं, बच्चे उस स्टोरी के करेक्टर से अपना आप को बहुत ज़्यादा रिलेट कर लेते हैं और शायद यही स्टोरीज जो होती हैं उन बच्चों के नेचर को, उन बच्चों के स्वभाव को बनाकर चलती हैं। और दूसरे जो जैक है, जैक भी एक ऐसे इंसान की रूप में सामने आते हैं कि जो शायद खुद अपनी वाइफ को पसंद नहीं करते हैं
और वो लेडीज़ के ऊपर अपना वर्चस्व रखना चाहते हैं। इसके साथ साथ जो ये जो टाइटल है Should Wizards Hit Mommy, ये ऑथर ने रीडर के ऊपर ही क्वेश्चन छोड़ दिया है कि वो खुद सोचें कि क्या विजार्ड को मम्मी को हिट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये थी हमारी detail explanation Should Wizard Hit Mommy की। स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.